इस बुलेटिन के प्रायोजक हैं अर्थ डायग्नोस्टिक्स, लोक कला मंडल, मधुबन, उदयपुर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं उदयपुर न्यूज, आपके साथ मैं हूं कृतिका चौबीसा। खबरों में जाने से पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। पकड़ में आने के चौबीस घंटे बाद ही गजेंद्र नाहटा ने फिर शुरू किया करोड़ों का नकली कारोबार। उदयपुर न्यूज के खुफिया कैमरे में कैद हुई पुलिस के सेट होने की बात। धर्म प्रेमियों ने निगम के कर्मचारियों को किया पुरजोर विरोध, माफी मांगने और हनुमान मंदिर का चबूतरा फिर से बनाने की उठाई मांग। राजस्थानी लोक संस्कृति से जुड़ेंगी दुनिया भर की महिलाएं, घूमर दीवार ट्वेंटी ट्वेंटी में दिखाएंगी हुनर। और पूरी दुनिया को कोरोना की चपेट में लेने वाले चाइना का बहिष्कार चरम पर, भारत की लाइटें रोशन करेगी दिवाली की अमावस की रात। अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं रसूखदार के अवैध कारोबार की। महंगाई और मंदी के इस दौर में हर खासुआम अच्छा और सस्ता पाने की जुगत में रहता है, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जो अच्छे को सस्ते में बेच रहा है उसने किन किन रास्तों को अपनाया होगा। आखिर नामचीन कंपनियों के सामान इतने सस्ते में कैसे बेचे जा सकते हैं? लेकिन भागदौड़ की इस दुनिया में किसी को इस बात से कोई लेना देना नहीं है। सभी बस अपना काम निकालना चाहते हैं और कई ऐसे लोग इस शहर में अपने रसूख से पनप भी रहे हैं, जिन्होंने विभिन्न तरह के टैक्स में चोरी करके न सिर्फ धन कमाया बल्कि नामचीन कंपनियों के साथ भी धोखाधड़ी की है। आज आपको ऐसा ही एक खबर से रूबरू करवाएंगे जिसे देखने के बाद न सिर्फ आप चौंकेंगे बल्कि ताज्जुब इस बात का होगा कि पकड़े जाने के बाद भी इस व्यापार को चलाने वाले ने पुलिस अधिकारी को सेट करने तक की बात कह डाली। आइए दिखाते हैं हमारे सहयोगी अभिषेक जोशी की एक्सक्लूसिव खबर, जिसमें खुफिया कैमरे ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए एक आवासीय मकान में अवैध व्यावसायिक गतिविधियों के साथ कंपनियों और सरकार के साथ की जा रही धोखाधड़ी का खुलासा किया है।
हाँ, कुछ नहीं, बात बात करके ना हो हो गया, काम हो गया। मैं यहाँ दुकान ही हूँ। ना ना, कहीं नहीं, दुकान हूँ। अरे कहीं कहीं दिक्कत नहीं है। हम्म, ये ये वो कहीं नहीं है, वो ताजे तो पैसे वैसे खबर दिए जाते के वो पण सरकारी काम है मैडम, वो I P S नवे मैडम आई है क्या? I P S madam नहीं आई है क्या? उसके हिसाब से उसका जो बनाना तो बना दिया उसने, पैसे वैसे खिला के उसने वो अखबार में डाल दिया वहाँ।
उदयपुर में इन दिनों प्रशिक्षु आर पी एस की लगातार छापामार कार्रवाई जारी है। शहर के विभिन्न थाना क्षेत्रों में पुलिस की टीमें अलग अलग ठिकानों पर दबिशें देकर कभी नकली माल पकड़ रही है तो कभी देह व्यापार का भांडाफोड़ कर रही है।
शहर के विभिन्न थानों में ट्रेनिंग पर आए प्रशिक्षु आर पी एस के निर्देशन में हो रही कार्रवाई पर उदयपुर पुलिस खूब तालियां भी बटोर रही है। कुछ दिन पूर्व सुखेर थाना पुलिस ने प्रशिक्षु आर पी एस रंजीता शर्मा के नेतृत्व में सेलिब्रेशन मॉल के सामने से दो युवकों को नामचीन कंपनी के नकली जूते चप्पल बेचते गिरफ्तार किया था, जिसमें कॉपीराइट एक्ट और धोखाधड़ी का मामला दर्ज करते हुए दोनों को गिरफ्तार भी किया था। पुलिस द्वारा जारी किए गए प्रेस नोट के आधार पर बात करें तो सुखेर थाना अंतर्गत न्यू भोपालपुरा निवासी गजेंद्र नाहटा और राहुल मीणा को एक सौ चालीस जोड़ी नकली जूते चप्पल बेचते पुलिस ने गिरफ्तार किया था, जिस पर कंपनी के असिस्टेंट मैनेजर को भी मौके पर बुलाया गया तो पता चला कि गजेंद्र नाहटा और राहुल मीणा द्वारा बेचे जा रहे जूते चप्पल नकली थे। पुलिस ने कॉपीराइट एक्ट और I P C की धारा चार सौ बीस में मुकदमा दर्ज करते हुए दोनों को गिरफ्तार भी किया था। आप सोच रहे होंगे कि इस पुरानी खबर पर उदयपुर न्यूज आज क्यों बात कर रहा है। दरअसल इस कार्रवाई के बाद हमारी टीम ने ब्रांडेड की आड़ में नकली जूते चप्पल बेच रहे गिरोह का पर्दाफाश करने के लिए ग्राउंड जीरो रिपोर्ट की तो पता चला कि न्यू भोपालपुरा निवासी गजेंद्र नाहटा पिछले कई वर्षों से अपने घर में ही एक बड़ा शोरूम लगाकर न सिर्फ नकली जूते चप्पल बेच रहे हैं, बल्कि branded jeans, T shirt, घड़ियां और सोनी, सैमसंग जैसी ब्रांडेड कंपनियों की नकली एल ई डी टी वी भी बेच रहे हैं। जैसे ही हमारी टीम गजेंद्र नाहटा के घर पहुंची तो भूतल पर बने बहुत बड़े हॉल में ब्रांडेड कंपनियों के नकली जूतों के साथ जींस, टी शर्ट, घड़ी, ऐसी और एल ई डी टीवियों का बहुत बड़ा जखीरा दिखाई दिया। हमारा स्टिंग ऑपरेशन चालू ही था कि दुकान पर काम करने वाले के रिश्तेदार का फोन आ गया और जो कुछ उस कर्मचारी ने कहा उसे सुनकर हम खुद हैरान रह गए। दुकान पर काम करने वाले कर्मचारी ने अपने रिश्तेदार से कहा कि अब सब कुछ ठीक है, प्रशिक्षु मैडम नहीं आई है, इसलिए उसको कार्रवाई करनी थी। हमने भी जो पैसा खिलाना था खिला दिया और अखबार में देकर मामले को शांत कर दिया है। अब सब कुछ पहले जैसा चल रहा है। आपको बता दें कि जैसे ही हमारी टीम आवासीय मकान में चल रहे कमर्शियल बिजनेस के मौके पर पहुंची तो पूरे हॉल की लाइट्स बंद कर रखी थी, क्योंकि एक दिन पहले ही पुलिस ने एक सौ चालीस जूतों के साथ दोनों को फुटपाथ से गिरफ्तार जो किया था। गजेंद्र नाहटा के घर में चल रहे इस करोड़ों के कारोबार को देखकर ऐसा लगा कि पुलिस ने सिर्फ फौरी कार्रवाई को ही अंजाम दिया है, क्योंकि पुलिस ने जिन्हें गिरफ्तार करने की बात कही थी वह तो फिर से अपना धंधा कर रहे थे और माथे पर शिकन तक नहीं थी। इस बार तो नकली जूते बेचने वालों का कॉन्फिडेंस ही दुगना था, क्योंकि शायद सब कुछ सेटल जो हो गया था।
हो, आओ आओ ना।
नंबर बोलो।
आठ नंबर।
देख लो, ये ना।
लड़कियों को दुकानों कुछ नहीं।
ये ट्राई कर ले।
ऐसी है क्या भैया?
क्या रेट है?
हाँ कुछ नहीं, बात बात करके ना हो, हो गया काम हो गया। मैं यहाँ दुकान ही हूँ। ना ना कहीं नहीं, दुकान हूँ। अरे कहीं कहीं दिक्कत नहीं है। हम्म,
लोगो क्या वो
ये ये वो कहीं नहीं है, वो ताजे तो पैसे वैसे खबर दे जात्रे के बाद। वो पण सरकारी काम है। मैडम वो I P S नवे मैडम आई है क्या? I P S madam नहीं आई है क्या? उसके हिसाब से उसका जो बनाना तो बना दिया उसने, पैसे वैसे खिला के उसने वो अखबार में डाल दिया। वाह वाह।
पूमा रिबोक। भैया क्या ओरिजिनल होता है या क्या होता है?
कॉपी
बस कॉपी है।
असली
बाकी इसमें कोई फर्क तो नहीं दिखता उसमें इसमें। हाँ, कोई विशेष ये फर्क तो दिखता नहीं है।
क्या
फर्क क्या होता है कि यही आती है ना क्वालिटी, तो यही होती है कि मेरे पास।
प्यूमा के तो ओरिजिनल है, प्यूमा के तो ओरिजिनल,
हाँ ओरिजिनल है ये। मैं वही कह रहा हूँ कि मेरे पास पूमा के ऐसे थे पहले, तो सेम ही तो है ऐसे,
ये ओरिजिनल है, प्यूमा के ओरिजिनल है।
हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है ये।
बारकोड दे रखा है, स्कैन करके देख सकते हो।
अच्छा
क्या प्राइस है इनकी?
M R P twenty percent
light weight भी है।
कितने के हैं? कितने के हैं?
और मॉर्निंग में सुबह ग्यारह बजे
जिनसे किस किसकी मतलब है,
नाम जो
कौन सा मतलब?
कौन सा दूसरे का
ब्लू रोबिन है, ब्लू रोबिन तो मैं हूँ ही नहीं। पेपे जीन्स है ना, ये ना। इसमें भैया और और आएगी क्या जीन्स है?
हमारा होलसेल काम है, आती रहती है अपने पास, जो बच गई वो अपनी।
नहीं मतलब होलसेल।
स्टॉक आता है अपने पास, अपने पास कोई चीज़ यूँ नहीं स्टॉक नहीं है, स्टॉक आया है, बॉक्स है, आपने ऑर्डर किया, आप आओगे, आप खोलोगे, आपने काउंट किया, आपने दो पीस छोड़ा तो आप दो पीस रह जाता है।
अच्छा, होलसेल वाले होलसेल में ले जाते हैं। अच्छा, तो पूरे उदयपुर में सप्लाई यहाँ से मतलब होलसेल ये कर रहे हैं। अब ये एल सी डी भैया सोनी की कितने इंच है, कितने की पड़ेगी? पैंतीस हजार रुपये। और तो आप देख लेना फिर पाँच बजे तक तो हो ना भैया, जूते देखना है। ट्रैक्टर सोल में है क्या अपने पास? ट्रैक्टर सोल में वुडलैंड के मेरे पास है जैसे, ऐसे नहीं है, देख लेना आप, आ जाना है ना।
तो देखा आपने गजेंद्र नाहटा किस व्यापार की वजह से करोड़पति बने और एक सौ चालीस जूतों के साथ फुटपाथ पर पकड़े गए। यहां तक तो सब ठीक था, लेकिन इन दिनों वाहवाही लूट रही पुलिस का तह तक नहीं जाना खाकी पर भी कई सवाल खड़ा करता है, क्योंकि पकड़ाने के बाद भी नाहटा का कारोबार उसी तरह से चल रहा है। अब पुलिस के लिए चुनौती की बात तो यह है कि क्या खबर के खुलासे के बाद नाहटा के घर पर दबिश दी जाएगी या फिर यह खबर सिर्फ खबर बनकर रह जाएगी, क्योंकि रसूखदार नाहटा की पहुंच बहुत ऊपर तक बताई जाती है और जो भी माल ये लाते हैं उनके तार करनाल, दिल्ली और गुजरात तक जुड़े हैं। उदयपुर न्यूज के सूत्र बताते हैं कि अहमदाबाद के कांकरिया हॉस्पिटल के पास योगेश्वर का एक व्यापारी यह नकली एलईडियां नाहटा तक पहुंचाता है। पुलिस अगर तह तक जाना चाहे तो बहुत बड़े खुलासे भी हो सकते हैं।
ये शूज मिलेंगे क्या? तो आओ आओ ना, नंबर बताओ,
आठ नंबर।
देख लेना, ले लेना।
लड़कियों को दुकानों को
एक ट्राई कर लें।
एसी है क्या भैया?
क्या रेट है?
हाँ कुछ नहीं, बात बात करके ना हो, हो गया काम हो गया। मैं यहाँ दुकान ही हूँ। ना ना कहीं नहीं, दुकान हूँ। अरे कहीं कहीं दिक्कत नहीं है। हम्म,
मेरे को क्या वो
ये ये वो कहीं नहीं है, वो ताजे तो पैसे वैसे खबर दिए जात्रे के बाद। वो पण सरकारी काम है मैडम, वो I P S नवे मैडम आज है क्या? I P S madam नहीं आई है क्या? उसके हिसाब से उसका जो बनाना तो बना दिया उसने, पैसे वैसे खिला के उसने वो अखबार में डाल दिया। वाह वाह।
पूमा रिबोक भैया क्या ओरिजिनल जो होता है या क्या होता है?
फर्स्ट कॉपी है
बस कॉपी है
असली
बाकी इसमें कोई फर्क तो नहीं दिखता उसमें इसमें। हाँ, कोई विशेष ये फर्क तो दिखता नहीं है।
मैंने पहना पहना।
फर्क क्या होता है कि यही आती है ना क्वालिटी, तो यही होती है कि मेरे पास।
प्यूमा के तो ओरिजिनल है, प्यूमा के तो ओरिजिनल,
हाँ ओरिजिनल है ये। मैं वही कह रहा हूँ कि मेरे पास पूमा के ऐसे थे पहले, तो सेम ही तो है ऐसे,
ये ओरिजिनल प्यूमा के ओरिजिनल है।
हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है ये।
बारकोड देख रहे हैं, स्कैन करके देख
अच्छा
क्या प्राइस है इनकी?
M R P twenty five
light weight भी
कितने के हैं? कितने के हैं?
और मॉर्निंग में सुबह ठीक है ना।
जिनसे किस किसकी मतलब है,
नाम
कौन सी मतलब?
कोई से दूसरे का
ब्लू रोबिन, ब्लू रोबिन तो मैं हूँ ही नहीं। पेपे जीन्स है ना ये ना, इसमें भैया और और आएगी क्या जीन्स है?
और होलसेल का है, आती रहती है अपने पास, जो बच गई वो अपनी।
नहीं मतलब होलसेल।
स्टॉक आता है अपने पास, अपने पास कोई चीज़ यूँ नहीं है कि स्टॉक नहीं है। स्टॉक आया है, बॉक्स है, आपने ऑर्डर किया, आप आओगे, आप खोलोगे, आपने काउंट किया, आपने दो पीस छोड़ा तो आप दो पीस ले जाता है।
अच्छा होलसेल वाले होलसेल में ले जाते हैं। अच्छा तो पूरे उदयपुर में सप्लाई यहाँ से मतलब होलसेल ये कर रहे हैं। ये एल सी डी भैया सोनी की कितने इंच है,
पचपन
कितने की पड़ेगी?
पैंतीस
पैंतीस हजार रुपये। और तो आप देख लेना फिर।
लाइट कम कर।
पाँच बजे तक तो हो ना भैया, जूते देखना है। ट्रैक्टर सोल में है क्या अपने पास? ट्रैक्टर सोल में वुडलैंड के मेरे पास है जैसे, ऐसे नहीं है, देख लेना आप, आ जाना है ना।
शहर में चल रहे स्मार्ट सिटी के धीमी गति के कामों से अब हर कोई परेशान रहने लगा है। कोई धूल के गुबार से परेशान है तो कोई सड़क पे पड़े गड्ढों से। सोमवार को इस मामले में कांग्रेस सेवा दल के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने यू I T चौराहे पर प्रदर्शन कर रोड जाम किया। इस दौरान शहर विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। सेवा दल जिला अध्यक्ष सिद्धार्थ सोनी ने बताया कि पहले से शहर के लोग स्मार्ट सिटी के धीमी गति के कामों से आक्रोश में हैं। अब ऐसे में यू I T circle पर चल रहे धीमी गति के काम से गुस्से में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ करीब पंद्रह दिन से काम बिल्कुल कछुए की चाल में चल रहा है। ऐसे में यहाँ से गुजरने वाले राहगीर और वाहनधारी बेहद परेशानी का सामना करते नजर आ रहे हैं। सोनी ने बताया कि इस सर्कल के निर्माण में पहले दो बार वर्क ऑर्डर हुआ था, फिर काम भी हुआ, लेकिन पानी की निकासी के लिए बाद में काम फिर से किया गया। ऐसे में समय भी बिगड़ा और पैसे भी व्यर्थ हुए। यही नहीं, लोगों को अब तक परेशानी भी उठानी पड़ रही है। इस बारे में कई बार अधिकारियों से मुलाकात भी की गई, लेकिन हालात जस के तस बने हुए हैं। शहर विधायक भी सो रहे हैं, उन्हें भी शहर विकास के कामों में संज्ञान लेते हुए काम की मॉनिटरिंग करनी चाहिए।
आज कांग्रेस सेवा दल की तरफ से हमने यू I T पे विरोध प्रदर्शन रखा है और सड़क जाम का एक प्रदर्शन रखा था, जो यू I T के खिलाफ शहर विधायक गुलाब चंद कटारिया जी के खिलाफ एक प्रदर्शन रखा था, जिसमें जो जनता त्रस्त हो रही है सड़क की दुर्दशा, गड्ढों से, धूल के गुब्बारों से, और ये यू I T का सर्कल जो मुख्य सर्कल है, यहाँ मेन जो सड़क है उसको पूरा जाम कर रखा है, पूरा खोद रखा है। विगत पंद्रह दिन से तो काम चल ही रहा है और आने वाले दो से पंद्रह दिन तक तो ये पूरी सड़क, ये पूरा सर्कल जाम करने की कोशिश करेंगे। पर जो यू I T ने जो वर्क ऑर्डर पहले दिया था उसमें दो से तीन बार फेरबदल किया। तो हम पूछना चाहते हैं कि ये जो इंजीनियर है ये क्या मतलब आठवीं पास इंजीनियर इनको इन्होंने लगा दिया, कैसा किस हिसाब से इंजीनियर लगाया, कि डिग्री भी है कि नहीं? और साथ ही साथ में जो ये सड़क जाम जो ये कर रहे हैं ये कितने दिन तक करेंगे? हम इसी विरोध प्रदर्शन को लेकर आज सेवा दल के कांग्रेस के कार्यकर्ता यहाँ सड़कों पर उतरे हैं और इसको जो सर्कल बड़ा कर रहे हैं, चौड़ा कर रहे हैं, सड़क के जो ये पंद्रह दिन से बंद है उसके लिए जो खामियाजा जो भुगतेगी जनता भुगत रही है, आए दिन आ, किसी खड्डों में गिरना, ये निगम की सड़कों से जो दुर्व्यवहार जो लोगों के साथ हो रहा है उसका जवाब कौन देगा? हमारे विधायक महोदय तो सो रहे हैं। हमने दो से चार पाँच पहले भाई उनको ज्ञापन दिया सड़कों के मुद्दों पर, निगम में जाकर, यू I T में जाकर, पर विधायक महोदय की ऊँग नहीं उठती है। इसी वजह से विधायक महोदय को सद्बुद्धि आए और इस उदयपुर की संज्ञान ले, उदयपुर में जो ये काम चल रहा है उसके लिए सोचे समझे और काम करे, उसके लिए हमने ये विरोध प्रदर्शन रखा था। धन्यवाद।
आज हम उदयपुर शहर की हालत देख रहे हैं कि जितने भी प्रमुख चौराहा है उदयपुर शहर के पूरी तरह से जाम हो चुके हैं। यहाँ तक कि चौराहा को बड़े करने की जगह इन्होंने और उस चौराहा को पूरी तरह से जाम कर दिया है। यहाँ तक कि आप देख सकते हैं हम आज यू I T चौराहे पर हैं। आज हमने प्रदर्शन किया। यू I T चौराहा कम से कम पंद्रह से बीस दिन से ऐसी ही खस्ता हाल हालत में है। अब इस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? अगर हम विरोध करें करें तो भी इनको परेशानी होती है, कुछ भी कार्य इनसे होता नहीं है। पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन लग जाते हैं। आज ओल्ड सिटी से निकल निकल निकलते हैं हम तो यहाँ न्यू सिटी में आने के लिए हमें कम से कम इतना चार से पाँच बार हमें गाड़ी को घुमाना पड़ता है। हर तरफ से कोई रोड मैप नहीं है। हम तो यही चाहते हैं कि प्रशासन जल्द से जल्द जो भी काम है उसे पूरा करे और जनता को थोड़ी राहत प्रदान करे।
सेवा दल की तरफ से हमने ये रखा गया है कि जनता को बहुत ही परेशानी हो रही है, यानी आने कुछ दिनों में यह दीपावली का त्यौहार है और ये सड़कें की हालत सड़कें की हालत बिल्कुल ही ख़राब है। बाहर से आने वाली पब्लिक बहुत ही परेशान है और जिस तरह से उदयपुर की आम जनता है यहाँ की धूल मिट्टी खा रही है। और ऐसे ही अभी थोड़े दिन पहले दिल्ली गेट पे दिल्ली गेट के और सूरजपोल बापू बाज़ार के उधर से भी चल रहा था रोड का काम, वो भी हमने वहाँ पे भी करवाया था। यहाँ पे भी अभी काम बंद था, लेकिन ये जे सी बी वगैरह हमारे को देखकर वापस इन्होंने चलवाई है, काम करवाया है थोड़ा बहुत। बाकी तीन चार दिन से ऐसे ही ऐसे ही सो रहे थे, पता नहीं क्या कर रहे थे।
उदयपुर नगर निगम द्वारा रेलवे स्टेशन के पास की गई अतिक्रमण की कार्रवाई में एक मंदिर का चबूतरा तोड़ना निगम के कर्मचारियों की गलफास बनता जा रहा है। निगम की कार्रवाई के बाद विश्व हिंदू परिषद के कुछ कार्यकर्ता नगर निगम परिसर में घुसकर हंगामा करने लगे थे। बाद में स्वयंसेवी संगठनों द्वारा विरोध प्रदर्शन करके तरीके से नाराज निगम का कर्मचारी संघ जिला कलेक्ट्री की शरण में पहुंचा था। उसके बाद सूरजपोल थाने में हंगामा करने वाले लोगों के खिलाफ परिवाद भी दर्ज कराया गया, लेकिन मंदिर का चबूतरा टूटने की बात ने सोशल मीडिया पर तूल पकड़ लिया। आपको बता दें कि रेलवे स्टेशन के सामने एक हनुमान मंदिर पर पुराना निर्माण तोड़कर विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं द्वारा एक पक्के चबूतरे का निर्माण कराया जा रहा था, जो कि लगभग पूरा हो चुका था। नगर निगम ने अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मंदिर के बाहर बने चबूतरे को ध्वस्त किया था। इस कार्रवाई के बाद सोमवार को विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के साथ कई हिंदू संगठन जिला कलेक्टर पहुंचे और नगर निगम के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए जिला कलेक्टर को ज्ञापन दिया। जिला कलेक्टर के बाहर इकट्ठे हुए बजरंगियों में नगर निगम के प्रति खासा आक्रोश देखा जा रहा था। सभी ने निगम की कार्यशैली पर सवाल खड़े करते हुए शहर के धार्मिक स्थलों को सुरक्षित रखने की बात करते हुए निगम के कर्मचारियों द्वारा माफी मंगवाने और तोड़े गए निर्माण को पुनः व्यवस्थित करने की बात पुरजोर तरीके से रखी है।
हम सभी यहाँ पर रेलवे स्टेशन के सामने हनुमान मंदिर जो विगत तीस वर्षों से वहाँ विद्यमान है, उसका जीर्णोद्धार करने के लिए हिंदू समाज आगे आया था, क्योंकि वह जीर्ण शीर्ण हो चुका था, कभी भी गिर सकता था। ऐसी स्थिति में उस मंदिर का निर्माण हिंदू समाज अपने स्वयं के पैसों से, स्वयं के श्रम से उसका जीर्णोद्धार करा रहा था, जो कहीं पर भी अतिक्रमण के अंतर्गत नहीं था। लेकिन नगर निगम ने एक तरफा कार्रवाई कर उस मंदिर को तोड़ा और बिना नोटिस दिए, बिना सूचना दिए यह कार्रवाई की, जबकि उसके बीस कदम दूर पर दस फीट आगे रोड पर शराब की दुकान बनी हुई है, जिसके बोर्ड और उसका प्लेटफॉर्म आगे बना हुआ है। उसको नगर निगम को नजर नहीं आया, लेकिन एक हिंदू मंदिर को जन भावनाओं का आघात करते हुए तोड़ा। इसका हम सबको विरोध है। हम इस कार्रवाई के लिए संपूर्ण हिंदू समाज निंदा करता है और यह भी चेतावनी देता है कि आने वाले समय में यदि किसी प्रकार की इस तरह से कार्रवाई की जाती है तो संपूर्ण हिंदू समाज सड़क पर आकर के इसका विरोध करेगा। हम ये भी चाहते हैं कि इस मंदिर का जो तोड़फोड़ की है वह नगर निगम अपने खर्चे से स्वयं निर्माण कराए और यदि निर्माण नहीं कराता है तो उसकी चेतावनी के लिए भी वह तैयार रहे। हम केवल इस मंदिर के लिए ना यहाँ एकत्र नहीं आए हैं, ऐसे अनेकों उदाहरण हैं। ब्रह्मपोल में जिस मस्जिद का निर्माण हमने रुकवाया था उसको रोक दिया गया, लेकिन उसके पश्चात उस पर टीन शेड लगा दिए गए, उसका निर्माण कर लिया गया, नगर निगम को नजर नहीं आया। ऐसे अनेकों उदाहरण हैं जिसको नगर निगम नहीं देखती, एक तरफा कार्रवाई कर रही है। अगर इस तरह का हुआ तो संपूर्ण हिंदू समाज सड़क पर आएगा और इसका विरोध करेगा, जिसका संपूर्ण जिम्मेदारी उस प्रशासन की होगी। ऐसा हम पुरजोर चेतावनी देते हैं, निंदा करते हैं। आने वाले समय में ये तो कोरोना होने के कारण हम सीमित क्षेत्र संख्या में यहाँ उपस्थित आए हैं, अन्यथा संपूर्ण हिंदू समाज यहाँ उद्वेलित होगा, एकत्र आएगा और उसका संपूर्ण और उत्तरदायित्व तो प्रशासन का होगा।
भारतीय संस्कृति में अलग पहचान रखने वाले त्योहारों में करवा चौथ के व्रत का अपना विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन महिलाएं अपने जीवन साथी की लंबी आयु के लिए पूरे दिन निर्जल रहकर व्रत रखती हैं। बुधवार को चौथ पर यह त्योहार मनाया जाएगा। करवा चौथ की कथा के दौरान मुख्य रूप से काम में आने वाले मिट्टी के करवे की बाजार में बिक्री शुरू हो गई है। सोमवार को मंडी की नाल बाजार में सुहागिनें करवे लेती नजर आई। इस बार कई वेराइटीज में मिट्टी के करवे उपलब्ध हैं। करवे बेचने वाली सुशीला प्रजापत ने बताया कि सादे करवे बीस रुपए, गोल्डन और डेकोरेट करवे तीस व चालीस रुपए तक बिक रहे हैं। हालांकि इस बार कोरोना की मार पूरे बाजार पर दिख रही है, लेकिन इस त्योहार को हर सुहागिन मनाती है।
बुधवार को करवा चौथ है, उसके दो दिन पहले यहाँ पे हम बेचने आए हैं।
ये सुहागिन औरतें आ रही है जो करवे ले जा रही है। तीन चार तरह के करवे रख रखे हैं मैंने, अच्छे अच्छे कलर किए, औरतें अलग अलग तरह से पसंद करती है और अच्छी अच्छी तरह डेकोरेट किया मैंने उनको। तो औरतें अलग अलग और अच्छे से डेकोरेट करवे ले जाने के लिए बहुत उत्साहित रहती है और अभी से ख़रीदारी उन्होंने चालू कर दी। आज सोमवार का दिन है, आज से वो ख़रीदने आ रही है। ये जैसे ये सोनेरी गोल्डन का है चालीस का है, रेड कलर वाला तीस का है और सादे करवे बीस में दे रही हूँ मैं। और सब अपने अपने हिसाब से करवे ले रही है औरतें आके।
आगामी चौदह नवंबर को दीपोत्सव का त्योहार मनाया जाएगा। इस पर्व को लेकर लेक सिटी के बाजारों में रौनक दिखने लगी है। इस त्योहार को मनाने में काम आने वाली सामग्री बिकने लगी है। अब त्योहार रोशनी का है तो लाइट्स की अहम भूमिका होती है। हर बार लोग घरों पर चाइनीज लाइट लगाकर डेकोरेशन करते थे, लेकिन इस बार जब पूरे दुनिया को महामारी देने वाला चीन जो सबकी नज़र में दुश्मन बन गया है, इसलिए उसके प्रोडक्ट कोई नहीं खरीद सकता। इस बार ज्यादातर लोग बाजार में बिकने वाली चाइनीज लाइट्स नहीं खरीदकर इंडियन लाइट्स खरीद रहे हैं। दुकानदारों का कहना है कि इस बार इंडियन लाइट की तरफ लोगों का क्रेज ज्यादा बढ़ा है। इनमें भी कई तरह की लाइट्स मार्केट में उपलब्ध हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि चाइनीज लाइट से ज्यादा इंडियन लाइट सुंदर और टिकाऊ है। इस बार पचास रुपए से पाँच सौ रुपए तक की लाइट्स आई हैं, जिन्हें लोग बेहद पसंद कर रहे हैं।
थोड़ा क्रेज़ तो है मार्केट के अंदर और लोगों ने साल भर से घरों के अंदर हैं तो दिवाली के हिसाब से थोड़ा उनको उत्साह है कि हम भी कुछ त्यौहार मना लें। लेकिन चाइनीज़ को अवॉइड कर रहे हैं लोग बाग, इस बार इंडियन की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और इंडियन आइटम की इसी बार सेल भी ज़्यादा है। चाइनीज़ का स्टॉक भी बहुत कम आया मार्केट के अंदर और कुल मिला ओवरऑल बीस परसेंट रह गया है लास्ट ईयर से चाइनीज़ आइटम का काम। और हम भी खुद भी चाहते हैं कि अगर लोग बाग हमसे अगर नहीं मांगेंगे या मार्केट में चाइनीज़ को अवॉइड करेंगे तो नेचुरल है कि सभी व्यापारी भी इंडियन की तरफ ज़्यादा ध्यान लगाएंगे। और आइटम भी इस बार इंडियन में काफ़ी नए नए भी बने हैं। भाई ये है कि कोरोना का देखते हुए थोड़ा स्टॉक कम आया है, जिससे माल की शॉर्टेज है बाज़ार में, तो हो सकता है दिवाली के दो चार पाँच दिन पहले बहुत सी आइटमें दुकानों पे ख़त्म भी हो जाएगी। कुछ बेसिकली कुछ फ़र्क होता नहीं है, वो खाली पैकिंग और अट्रैक्शन की वजह से लोग बाग उसकी तरफ ज़्यादा जाते हैं, लेकिन चलने में लाइफ में इंडियन आइटम की ज़्यादा लाइफ रहती है। और आने वाले समय में काफ़ी इफेक्ट आएगा, अगले साल तक काफ़ी प्रोडक्ट चाइना की तरह इंडिया में भी बनने लग जाएंगे। पचास साठ रुपये से स्टार्ट है इंडियन में भी, डेढ़ सौ दो सौ रुपये तक की आइटमें ज़्यादातर जनरली चलती है, जिसमें झूमर आए हैं इस बार इंडियन वाले मेटल के बने रहते हैं, जिसके अंदर लाइटिंग लग जाती है और एक से लेके दस तक एक साथ आदमी लगा सकता है मार्केट।
बुलेटिन में यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए Udaipur news. Royal Motors company पिछले पैंतीस वर्षों से आपकी सेवा में। हीरो मोटोकॉर्प का सबसे बड़ा व विस्तृत शोरूम एवं वर्कशॉप।
जहां आपकी टू व्हीलर्स गाड़ी को मिलेंगी विश्व स्तरीय सर्विस एवं जनरल पार्ट्स की सुविधा। हीरो मोटोकॉर्प के सभी मॉडल सभी रंगों में उपलब्ध। दशहरा दीपावली ऑफर, स्कूटर की खरीद पर छह हज़ार एक सौ तक का डिस्काउंट, एक्सट्रीम की खरीद पर सात हज़ार तक का डिस्काउंट। अब हीरो की गाड़ी खरीदिए मात्र दो हज़ार के डाउन पेमेंट पर। बुकिंग का लाभ उठाएं। रॉयल मोटर्स कंपनी, सत्तावन Panchavati, Udaipur. Mobile number seven two nine double zero seven two eight nine six. क्या आप बेरंग से घर, ऑफिस से परेशान हैं? क्या आप अपने घर, ऑफिस के लिए अच्छे रंग की तलाश कर रहे हैं? दोस्त रिश्तेदार आपके यहाँ आते ही दीवारों के रंग बदलने की बात करते हैं, तो रंगों के समागम के साथ आपकी हर खुशी का मददगार बनकर आया है रंगों की दुनिया का बेताज बादशाह लेक्सिटी पेंट्स, क्योंकि हम आपकी दुनिया रंगीन बनाते हैं। एशियन पेंट्स और निपॉन पेंट के ऑथोराइज्ड डीलर, सभी प्रकार के colour, plastic paint, distemper, wall putty, white cement, brush, roller उपलब्ध। सभी प्रकार के पेंटिंग प्रोडक्ट होलसेल रेट में मिलने के साथ यहाँ मिलेगी आपको पुराने घर का फोटो लाने पर कंप्यूटराइज्ड कलर मैचिंग की सुविधा। एक विश्वास आपके जीवन में रंग भरने का, एक विश्वास जीवन भर के अटूट रिश्ते का। बेरंग सी जिंदगी में भरे रंग लेक सिटी पेंट्स के संग। कोलीवाड़ा, रावत बुक स्टोर के पीछे, Bapu Bazar, Udaipur. Call it eight double zero three seven one nine two one four और eight two double three five nine six one two one.
क्या आप किराएदार हैं और अपने किराए के मकान से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आपके सपनों का घर हो, वो भी शहर के अंदर, तो आप फिक्र करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि वैदेही ग्रुप आपके लिए लाया है एक ऐसा अनोखा गेम शो जिसका नाम है के बी के एम एम, यानी कि कौन बनेगा किराएदार से मकान मालिक। आपको सिर्फ देने होंगे चौदह सवालों के आसान जवाब और आप जीत सकते हैं दस लाख रुपए तक का डिस्काउंट अपनी फ्लैट बुकिंग पर। आपको क्या करना होगा, आपको बस इस दिए गए नंबर पे कॉल करना होगा और रजिस्ट्रेशन करवाना होगा Vaidehi affordable premium housing project में, और आप खेलेंगे मेरे साथ के बी के एम एम, यानी कि कौन बनेगा किराएदार से मकान मालिक।
हर एक का सपना होता है अपना घर, और वही सपना अब सच होगा ज्ञानेश बिल्डर के साथ। ज्ञानेश बिल्डर लाए आपके लिए शांत, सुरम्य और प्राकृतिक वातावरण में तेईस लाख तीस हजार की लागत से आपके अपने सपनों का घर। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत दो लाख सत्तर हजार की छूट, free parking, modular kitchen,
Tubelight, fan, P O P false ceiling, lift with silent generator. तो फिर अब किराए के घर में क्यों रहना? आज ही विजिट करें Royal Orchid near G B H hospital, Pratap Nagar, Udaipur. Call nine three five two five two five zero one seven, nine eight two nine five nine two five seven four.
Ajay furniture Udaipur sector चौदह में स्थित दो मंजिला भव्य शोरूम, जहां आपको मिलेंगी आधुनिक फर्नीचर की अनेक वैरायटीज, अनेक तरह के dining table, sofa set, double bed with mattresses, अलमारी, मंदिर स्थान, प्लास्टिक चेयर्स और सभी तरह के ऑफिस फर्नीचर्स। अपना घर सजाने के लिए कैश की चिंता छोड़ दीजिए। अजय फर्नीचर और बजाज एवं H D F C bank साथ लेकर आए हैं जीरो परसेंट डाउन पेमेंट और जीरो ब्याज और बिना किसी प्रोसेसिंग फीस के आसान ऋण योजना। हॉस्पिटल, होटल्स, कॉलेज, कॉर्पोरेट और सभी तरह के गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स पर फर्नीचरों के विशेषज्ञ। नवरात्रि दिवाली विशेष ऑफर्स, चार प्लास्टिक चेयर्स के साथ एक टेबल फ्री, सोफा सेट के साथ centre table free, corona warriors के लिए विशेष डिस्काउंट। एक बार पधार कर सेवा का मौका अवश्य दें।
एक्सचेंज ऑफर, पुराना फर्नीचर लाइए और नया फर्नीचर ले जाइए। सिर्फ चौबीस घंटे में अपनी मनचाही डिजाइन और अपना मनपसंद कपड़ा लगवाकर सोफा बनवाइए।
Address D one near community centre, sector fourteen, Hiran Magri, Udaipur. Call us eight two double three two zero six two six two. Dev aviation Rajasthan का नंबर वन एविएशन इंस्टीट्यूट। अगर आप एविएशन में अपना करियर बनाने की सोच रहे हैं तो देर न करें, आज ही चले आइए देव एविएशन, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगा अनुभवी अध्यापकों द्वारा अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मानक प्रमाणित संस्थान, समय समय पर एयरपोर्ट विजिट द्वारा अध्यापन, इंटरव्यू की तैयारी के लिए विशेष कक्षाएं। Courses offered: airport ground staff, airport hospitality management, air hostess या flight steward, hospitality, airline ticketing, hundred percent job assistance के साथ। हमारी नई ब्रांच अजमेर में भी ओपन हो रही है। देर न करें, आपका भविष्य आपका इंतजार कर रहा है।
Hello, I am G S Sisodia. Dev Aviation Academy is the best academy in the Rajasthan.
We are providing expert faculties and airport visits for mock interviews. Basically क्योंकि हमारा मोटो रहता है स्टूडेंट्स को हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट का, तो उसी अकॉर्डिंग हम लोग जो है बच्चों का training, practical sessions, theoretical sessions और फैकल्टीज़ के थ्रू पूरा ट्रेनिंग हम लोग बच्चों को प्रोवाइड कराते हैं। और उदयपुर में अच्छी खासी सक्सेस के बाद हमारा अभी जो है इसका सेकंड ब्रांच अजमेर में स्टार्ट हो रही है।
आज ही विजिट करें Dev aviation academy, first floor, Syndicate Bank, Apex House, Oswal Plaza के सामने। Call it nine one double six four three four six one two और nine one double six four three four zero one two. A H A airline and hotel management academy, Udaipur का पहला professional aviation management institute. Twelfth के बाद करियर की चिंता, पहली बार राजस्थान में ट्वेल्थ के बाद साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए लाए हैं डोमेस्टिक व international bachelor in aviation, diploma in cabin crew, air hostess, ground staff, security management courses. In courses में एडमिशन लेकर आप अपना बेहतरीन करियर डोमेस्टिक व इंटरनेशनल एयरलाइंस व डोमेस्टिक व इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बनाइए। कोर्सेज के साथ प्रत्येक वर्ष एक foreign tour, international airport training, foreign internship Dubai, Thailand, Malaysia, Singapore में, grooming and personality development classes, spoken English, French and Arabic language classes, yoga, swimming, gym classes. Institute के अनेक स्टूडेंट्स का IndiGo, SpiceJet, Vistara, Air India व डोमेस्टिक व इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सिलेक्शन हो चुका है। बनाएं एक अच्छा करियर एविएशन व टूरिज्म फील्ड में।
A H A, the first and only institute to start the bachelor's domestic and international degree in aviation and tourism with hundred percent job placement in the leading airlines of India and international.
Admission open, first floor, Paradise Complex, opposite Agrawal Dharamshala, sector eleven, Udaipur.
Call it seven zero two three one double four double four two.
Eight one zero seven three nine two seven zero two.
Website W W W dot A H A Udaipur dot com.
सत्ताईस वर्षों से आपकी सेवा में Poonam furniture, office, domestic, moulded जैसे सभी प्रकार के स्टील और वुडन फर्नीचर के निर्माता और विक्रेता Poonam furniture, Supreme, Godrej, Spacewood, Cello और गिकेन फर्नीचर के साथ रिफ्रेश मैट्रेसेस की शानदार श्रृंखला। अपना घर सजाने के लिए कैश की चिंता छोड़ दीजिए। पूनम फर्नीचर और H D F C bank आपके लिए लाए हैं zero percent down payment, zero percent ब्याज और बिना किसी प्रोसेसिंग फीस के आसान ऋण योजना। हॉस्पिटल, होटल्स, कॉलेज, कॉर्पोरेट और सभी तरह के गवर्नमेंट एवं नॉन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में टर्न की प्रोजेक्ट्स के विशेषज्ञ उदयपुर का एकमात्र तीन मंजिला भव्य फर्नीचर शोरूम, शादी के विभिन्न पैकेज की विशाल श्रृंखला, इक्कीस हजार से लेकर एक लाख इक्यावन हजार तक पैकेज उपलब्ध। सैंतीस हजार पाँच सौ में ग्यारह item, double bed box, side table two, अलमारी, सिंगल डोर, गद्दे, तकिए, बेडशीट, कंबल set, centre table four x two, dressing table, बाजोट, कुर्सी फोर, यानी आपके बजट में आपकी चाहत का फर्नीचर। घर के आंगन से लगे ससुराल का हर कोना पूनम फर्नीचर के बिना बिटिया ससुराल न जाए। एक बार पधार कर सेवा का मौका अवश्य दें। Poonam furniture, sector five, Hiran Mangri, main road, Udaipur.
Break के बाद आपका स्वागत है। अपने लिए तो सभी जीते हैं, आओ जिए औरों के लिए। इसी भावना के साथ रविवार को गुर्जर गौड़ ब्राह्मण समाज उदयपुर के तत्वावधान में गौतम युवा जागृति मंच द्वारा एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। रविवार को आयोजित हुए रक्तदान शिविर में इक्यावन यूनिट का लक्ष्य रखा गया, जिसमें सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक समाज के लोगों के साथ अन्य शहरवासियों ने भी रक्तदान करते हुए मिसाल पेश की। कोरोना के कारण महाराणा भोपाल चिकित्सालय में भी खून की कमी हो गई थी। गौतम युवा जागृति मंच और गुर्जर गौड़ ब्राह्मण समाज द्वारा सरल ब्लड बैंक की सहायता से हिरणमगरी सेक्टर चार स्थित महर्षि गौतम भवन के बाहर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। गुर्जर गौड़ ब्राह्मण समाज के अध्यक्ष राकेश जोशी ने बताया कि समाज के लोगों द्वारा किया गया यह प्रयास सराहनीय और इस तरह के शिविरों के आयोजन से न सिर्फ रक्तदाताओं का हौसला बढ़ता है, बल्कि डोनेशन के नाम से डरने वाले लोगों को भी प्रेरणा मिलती है।
वहीं कार्यक्रम संयोजक राजेश भट्ट ने बताया कि लेक सिटी के सबसे बड़े महाराणा भोपाल चिकित्सालय में खून की कमी को देखते हुए यह आयोजन किया गया, जिसमें इक्यावन यूनिट रक्तदान का लक्ष्य रखा गया था। सुबह नौ बजे से दोपहर दो बजे तक चले इस शिविर में लक्ष्य प्राप्त कर लिया गया। वहीं भट्ट ने गौतम युवा जागृति मंच द्वारा समय समय पर इस तरह के आयोजन करने की भी बात कही।
ब्लड यूनिट का टारगेट हमने करीब इक्यावन से ऊपर का रखा हुआ है और कभी करीब अभी तीस के आसपास हो चुका है और अभी समय दो घंटा बाकी है, तो उम्मीद है जो हम टारगेट लेके चले थे वो पूर्णतः हो जाएगा और उससे ज़्यादा होने की भी उम्मीद है। ये कार्यक्रम पहले हमारे गौतम जयंती पर रखा था, लेकिन कोरोना होने की वजह से हमें ये कार्यक्रम उस वक्त पोस्टपोन करना पड़ा और अभी हमारी जो युवा जागृति मंच है उन्होंने ये तारीख डिसाइड करके आज की और ये कार्यक्रम रखा है, क्योंकि अभी इस कोरोना काल में ब्लड की काफ़ी आवश्यकता है, शॉर्टेज थी, तो हमने एक ये कार्यक्रम बना के जन सेवार्थ के लिए कार्यक्रम किया हमने।
गुजरगौड़ ब्राह्मण समाज और गौतम युवा जागृति मंच के समाज बंधुओं ने मिलकर एक ब्लड डोनेट का कार्यक्रम का कैंप लगाया है, जिसको पचास यूनिट का लक्ष्य रखा गया है और उससे अधिक प्राप्ति होती है तो बहुत खुशी की बात है। और सरल ब्लड बैंक के थ्रू हो रहा है कार्यक्रम ये, और कोरोना को देखते हुए सारी फैसिलिटी उपयोग ली गई है।
कोरोना संक्रमण के कारण लगे लॉकडाउन के बाद जहां रियल लाइफ के साथ रील लाइफ भी अपने खराब दौर से गुजर रही है, वहीं राजस्थानी फिल्म इंडस्ट्री की बात करें तो उसकी हालत भी कुछ ठीक नहीं है। ऐसे में राजस्थानी लोक संस्कृति को बढ़ावा देने और देश विदेश में राजस्थान का नाम रोशन करने के उद्देश्य से कीर्ति राज फिल्म द्वारा एक ऑनलाइन नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। घूमर दीवा ट्वेंटी ट्वेंटी नाम से होने वाली इस अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में किसी भी देश से कोई भी महिला भाग ले सकती है। उदयपुर में रविवार को घूमर दीवा ट्वेंटी ट्वेंटी के पोस्टर विमोचन के साथ इस प्रतियोगिता का आगाज किया गया। अशोका पैलेस में पोस्टर विमोचन के दौरान आयोजित की गई प्रेस वार्ता में मुंबई फिल्म डायरेक्टर राज नायक ने बताया कि देश विदेश में राजस्थानी संस्कृति अपनी अनूठी पहचान रखती है। ऐसे में जब भी राजस्थानी संस्कृति की बात आती है तो सबसे पहले घूमर नृत्य का जिक्र किया जाता है। इसी को देखते हुए महिला सशक्तिकरण के उद्देश्य से घूमर दीवा ट्वेंटी ट्वेंटी नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि ऑनलाइन आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में सिर्फ महिलाएं भाग ले सकेंगी। प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए प्रतिभागियों को कीर्तिराज फिल्म्स डॉट कॉम पर अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा और राजस्थानी भाषा के किसी भी गाने पर नृत्य की वीडियो बनाकर साइट पर भेजनी होगी। रविवार को पोस्टर विमोचन के मौके पर अखिल भारतीय क्षत्रिय महासभा मेवाड़ के अध्यक्ष ज्योत्सना झाला, सह अध्यक्ष Dimple Rathore, celebrity mentor Meena Mogra, Rajsamand mentor Saroj Chaudhary और Ritu Prajapat, T V artist Vipra Mehta, Ashoka palace के मुकेश वाधवानी और कोरियोग्राफर शौकीन जनवा मौजूद रहे।
और काफ़ी टाइम से मैं सोशल एक्टिविटीज़ में भी हूँ। फीमेल बेस्ड पे मैंने काफ़ी Short movies, documentary and serials किए हैं और मैंने एक थिएटर भी किया था दो हज़ार अठारह में रानी पद्मावती जी के जो बेस पे जो थिएटर था, और काफ़ी अच्छे उसमें राजपूत कम्युनिटी के भी लोग मेरे साथ थे, अदर कम्युनिटी के भी थे, सक्सेसफुल था। वैसे ही मैं इस बार एक घूमर लेकर आ रहा हूँ, जो घूमर को ऑलरेडी पहचान की ज़रूरत नहीं है, बट मैं इसको नेशनल टेलीविज़न पे भी लेके जाना चाहता हूँ। कोशिश है मेरी। आ, मीडिया का, राजस्थान के लोगों का सहयोग चाहिए। ऑनलाइन इसमें कंटेस्टेंट आ रहे हैं तो ऑनलाइन से ही वो अपना रजिस्ट्रेशन फिल कर सकते हैं और अपना दो मिनट का वीडियो ऑनलाइन सेंड कर सकते हैं और ये टोटल ऑनलाइन शो जाएगा। और अगर हमें कोविड नाइन्टीन का अगर कुछ सही होता है, जो भी चल रहा माहौल अगर सही रहा तो मैं इसको प्रॉपर लाइव शूट भी करूँगा टेली।
ये इवेंट इंटरनेशनल लेवल का इवेंट है, जो इंटरनेशनल लेवल पे हमारे राजस्थानी कल्चर को रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव लिया है रा, राज सर ने। तो आ, मतलब हम लोगों हम बिल्कुल उनके साथ हैं। और महिलाओं की भागीदारी तो मतलब जैसे मैं बोलूँ तो कि महिलाएं आजकल आगे नहीं आती है या उन्हें आगे नहीं आने दिया जाता है किसी वजह से कि परिवार की बहू है तो उसको नहीं मंच पे जाने दिया जाता है। तो मैं अपने राजस्थानी कल्चर के मतलब जितने भी परिवार हैं सबसे ये निवेदन करना चाहूँगी कि वो अपनी अपने घर की बहू और बेटियों को आगे आने दें और अपना राजस्थानी कल्चर है अगर उसमें अगर वो अगर आगे बढ़ती हैं तो उन्हें प्लीज़ बढ़ने दिया जाए।
मैं राजसमंद से मेंटर हूँ, लेकिन मैं बाय बर्थ बीकानेर से हूँ। तो बीकानेर और ये सारे एरिया घूमर वाले ही है और हम तो संस्कृति जानते हैं सर, हमारे शादी ब्याह सब में घूमर ही होता है। तो एटलीस्ट मेरे को तो इससे जुड़ना बहुत अच्छा लगा, अपने घूमर को इंटरनेशनल लेवल पे ले जाना, और मैं इसका पार्ट हूँ, मैं इसके लिए बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ।
कैसे मैनेज करेंगे वहाँ पे राजसमंद में, किस तरह से एंट्री होती है?
सर एंट्रीज यही होता है सर, ऑनलाइन हो रहा है सब, कोई ना कोई संपर्क कर लेता है सर। आजकल एफ बी, आजकल तो सोशल मीडिया कितना फैल रहा है, एक बार एक आप डालिए बहुत सारे उस पर कमेंट्स आ जाएंगे, बहुत कुछ आ जाता है। लोग वैसे सर संपर्क कर रहे हैं, बहुत सारी एंट्रियाँ भी हुई है।
भीलवाड़ा जिले की पंचायत समिति सुवाणा के विकास अधिकारी अभिषेक शर्मा ने कर्मचारियों का उत्साह बढ़ाने के लिए एम्प्लॉय ऑफ the month कार्यक्रम के तहत अक्टूबर माह में उत्कृष्ट कार्य करने वाले कार्मिकों को सम्मानित किया गया। इस अवसर पर पंचायत स्वरूपगंज के ग्राम रोजगार सहायक विनोद काला को एम्प्लॉय ऑफ the month से सम्मानित किया गया। काला को प्रमाण पत्र, डायरी, पेन, प्रोत्साहन राशि भी दी गई। एम स्क्वायर पब्लिकेशन की ओर से प्रकाशित कथक पुस्तक का विमोचन रविवार को विख्यात कथक गुरु पंडित बिरजू महाराज के हाथों हुआ। पंडित बिरजू महाराज ने पुस्तक की डिजिटल लॉन्चिंग करते हुए पुस्तक की लेखिका और कथक गुरु चंद्रकला चौधरी व एम स्क्वायर पब्लिकेशन को शुभकामनाएं दी। सोफिट रोड सुभागपुरा स्थित अशोका पैलेस में हुए इस कार्यक्रम में एम स्क्वायर पब्लिकेशन टीम व कथक प्रेमी शामिल हुए। एम स्क्वायर पब्लिकेशन के सी ई ओ मुकेश माधवानी ने बताया कि पुस्तक का विमोचन विख्यात कथक गुरु पंडित बिरजू महाराज के हाथों होने से हम सब गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। हम सबको पंडित बिरजू महाराज का आशीर्वाद मिलना पुस्तक के सफलता की कहानी बयां करता है। हमारी कोशिश रहेगी कि भविष्य में भी सांस्कृतिक विद्या के संरक्षण को लेकर पुस्तकें प्रकाशित कर देश की संस्कृति के संरक्षण में छोटा सा सहयोग कर सके।
कथक गुरु चंद्रकला चौधरी ने कहा कि पुस्तक विमोचन का दिन मेरे लिए कभी न भूल पाने वाला क्षण है। पंडित बिरजू महाराज ने मेरी लिखी पुस्तक को लॉन्च किया है। यह सपने के सच जैसे होने जैसा है। मैंने पुस्तक में कथक से जुड़ी सभी विधाओं, इतिहास आदि का समावेश किया ताकि यह कथक प्रेमियों और कथक से जुड़े विद्यार्थियों के लिए उपयोगी साबित हो सके। इस अवसर पर कपासन सी आई हिमांशु सिंह राजावत, विजय जैन, सी एस भरत चौधरी, राजेंद्र चौधरी, कवि प्रदीप, राकेश सेन, अशरफ आदि उपस्थित थे। इधर पंडित बिरजू महाराज के अलावा प्रदेश के मुखिया अशोक गहलोत ने भी पुस्तक के विमोचन को लेकर शुभकामनाएं प्रेषित की। सुदीपम फाउंडेशन के सेवा धर्म सर्वोपरि के उद्देश्य के अंतर्गत भारत माटी के दीप जलाओ, आत्मनिर्भर भारत बनाओ जागरूकता अभियान दो हज़ार बीस का शुभारंभ उदयपुर जिला कलेक्टर चेतन देवड़ा ने किया। इस जागरूकता अभियान के तहत फाउंडेशन द्वारा उदयपुर की जनता में मिट्टी के बने हुए निःशुल्क ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह दीपक बांटकर सबको जागरूक करना एवं वोकल फॉर लोकल का संदेश देने का प्रयास करना है। भारतीय संस्कृति को बढ़ावा देकर भारत को आत्मनिर्भर बनाने के साथ ही इस दिवाली दीपक बेचने वाले परिवारों से ही दीपक खरीदने की मांग सभी से की जा रही है। इस हेतु शहर के विभिन्न चौराहों पर मिट्टी के दीपक के पैकेट्स लोगों में वितरण कर जागरूक किया जा रहा है और सभी को ये शपथ दिलाई गई है कि इस दिवाली चाइनीज लाइट्स का उपयोग न करके भारतीय संस्कृति को बढ़ाकर मिट्टी के दियों से हर जगह को रोशन करें। और एक बार फिर से नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। पकड़ में आने के चौबीस घंटे बाद ही गजेंद्र नाहटा ने फिर शुरू किया करोड़ों का नकली कारोबार। उदयपुर न्यूज के खुफिया कैमरे में कैद हुई पुलिस के सेट होने की बात। धर्म प्रेमियों ने निगम के कर्मचारियों को किया पुरजोर विरोध, माफी मांगने और हनुमान मंदिर का चबूतरा फिर से बनाने की उठाई मांग। राजस्थानी लोक संस्कृति से जुड़ेंगी दुनिया भर की महिलाएं, घूमर दीवार ट्वेंटी ट्वेंटी में दिखाएंगी हुनर। और पूरी दुनिया को कोरोना की चपेट में लेने वाले चाइना का बहिष्कार चरम पर, भारत की लाइटें रोशन करेगी दिवाली की अमावस की रात। उदयपुर न्यूज के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। शहर की तमाम हलचल से आपको आगे भी रूबरू करवाते रहेंगे। फिलहाल इजाजत दीजिए कृतिका चौबीसा को और खबरों के लिए देखते रहिए उदयपुर न्यूज। नमस्कार।